नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं A care kit के बारे में। इसके फ़ायदे जानेंगे, नुकसान जानेंगे और इसका जो सही तरीका होता है इस्तेमाल करने का वो भी इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन उससे पहले दवाइयों की जानकारी पाने के लिए Apna Doctor Raj को कीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान होता है उसे भी ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों A care tablet आती है डी के टी कंपनी की और ये पाँच गोलियों का सेट होता है, यानी कि किट होती है और इसका जो एम आर पी है वो है चार सौ तेरह रुपये। तो जो इसमें सॉल्ट होता है वो है mifepristone tablet and misoprostol tablet. तो इसको एक बार खोल के भी देख लेते हैं कैसा होता है इसका पत्ता। कुछ इस तरीके का ये पत्ता होता है, पांच गोलियों का सेट होता है। ये ऊपर वाली टैबलेट है वो है मीज़ो mifepristone और ये जो चार टैबलेट है वो है misoprostol, ठीक है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसके इस्तेमाल की किस काम में उपयोग की जाती है। दोस्तों इस किट का उपयोग गर्भपात करने के लिए किया जाता है, यानी कि अबॉर्शन करने के लिए किया जाता है। अगर किसी की प्रेगनेंसी नौ हफ्ते की हो गई है तो वो इस टैबलेट, इस किट की मदद से उस प्रेगनेंसी को साफ़ कर सकते हैं, यानी कि क्लियर कर सकते हैं, गिरा सकते हैं, ठीक है। तो नौ हफ्ते तक की इस, इससे जो है प्रेगनेंसी क्लियर हो जाती है। तो दोस्तों मेरे वीडियो बनाने का मकसद ये, सिर्फ ये है कि कई लोग इस जो टैबलेट का खाने का जो तरीका नहीं जानते हैं और, और वो गलत तरीके से खा लेते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि उनको काफ़ी प्रॉब्लम्स का सामना। कई बार क्या होता है कि अच्छी तरह से अंदर से साफ़ नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से या फिर उन्हें दूसरी किट खानी पड़ती है या फिर जो अल्ट्रासाउंड होता है वो करवाना पड़ता है। उसके बाद अगर अंदर कुछ रह जाता है, अल्ट्रासाउंड में कुछ बता देते हैं, तो उसके बाद उन्हें वो अबॉर्शन करवाना पड़ता है, जो होता है ना मशीन द्वारा जो होता है वो हॉस्पिटल में जाके होता है, वो करवाना पड़ता है। तो आ, सही तरीका मालूम होना बहुत ज़रूरी है। ये तो सब लोग जानते हैं कि ये अबॉर्शन करने के लिए टैबलेट होती है, गर्भपात करने के लिए होती है। तो चलिए इसका जो सही तरीका है वो जान लेते हैं पहले तो वीडियो में, ठीक है। तो जो ये जो फर्स्ट टैबलेट होती है, एक टैबलेट लेनी है आपने सुबह खाली पेट, थोड़ा सा चाय पानी पी लिया, थोड़ा सा खाली पेट एक टैबलेट ले लेनी है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करना है कि एक दिन पूरा छोड़ देना है। जैसे कि अगर आपने सोमवार को ये टैबलेट ली है सुबह, तो मंगलवार पूरा छोड़ देना है। बुधवार को सुबह सुबह क्या करना है कि इन चारों गोलियों का इस्तेमाल करना है। अब ये चारों गोलियाँ में ही सबसे ज़्यादा कन्फ्यूज़न होती है लोगों को लेने में, ठीक है, कि ये सुबह शाम लेनी है। कई बार जैसा मेडिकल वाले बता देते हैं वैसा कर लेते हैं, लेकिन इसके तीन तरीके हैं इस लेने के, ठीक है। सबसे पहला तरीका तो ये होता है कि चारों गोलियों को आप योनि में अंदर रख सकते हैं, बिल्कुल गहराई में अंदर तक उंगली की मदद से पूरा अंदर तक इसको रखिए और पंद्रह बीस मिनट तक ऊपर सिर करके लेट जाइए। एक तो तरीका ये हो गया। और दूसरा तरीका जो है इसके खाने का होता है। इस क्या करना होता है कि दो गोलियाँ आपने एक दांत जो मुंह होता है मुंह के अंदर रखनी है, दो गोलियाँ दूसरी साइड, गाल और दांत का जो हिस्सा होता है दबा के रख ले वहाँ पे, और दो गोलियाँ दूसरी साइड रख लें, मुंह के अंदर रखनी है अपने दोनों साइडों में रखनी है, जो गाल होता है और दांत का जो स्पेस होती है वहाँ पे दबा के दो गोलियाँ इधर, दो गोलियाँ दूसरी साइड में, ठीक है। बीस मिनट तक रखना है, फिर आपने पानी पी लेना है। ये हो गया दूसरा तरीका। और तीसरा जो तरीका होता है वो होता है चारों गोलियों का, चारों गोलियों को एक साथ निकाल के अपनी जीभ के नीचे रख लेना है बीस मिनट तक, फिर आपने पानी पी लेना है। ये है तीसरा तरीका। तो आप इन तीनों तरीकों को कर सकते हैं। सबसे बेटर मेरे ख्याल से तो जो होता है जीभ के नीचे रखने वाला वो सही है। चारों गोलियाँ एक साथ रख लो और पानी पी लो, ठीक है। आपने एक दिन का गैप ज़रूर करना है, इसको लगातार नहीं इस्तेमाल करना है। पहले दिन आपने ये खानी है, फिर पूरा दिन छोड़ देना है, अगला दिन पूरा छोड़ देना है, फिर उसके अगले मतलब कि तीसरे दिन ये चारों गोलियों का इस्तेमाल करना है, ठीक है। पहले तो आपने किट से चेक कर लेना है जो प्रेगनेंसी है कि नहीं है, तभी इसका इस्तेमाल किया जाता है। और इसको लेने से कई बार क्या होता है कि उल्टी, बुखार, दस्त भी लग जाते हैं, किसी किसी को पेट में बहुत ज़्यादा दर्द हो, हो जाता है। तो जब भी इस्तेमाल करें डॉक्टर की सलाह से ही इस्तेमाल करें, डॉक्टर की देख रेख में इस्तेमाल करें, अपनी मर्ज़ी से घर पे इसको इस्तेमाल ना करें, क्योंकि इसके कुछ ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट भी हो जाते हैं कई लोगों को कि कई बार एडमिट होना पड़ सकता है इसकी वजह से, क्योंकि कमज़ोरी वगैरह बहुत ज़्यादा हो जाती है, ब्लीडिंग होने लगती है बहुत ज़्यादा। और पहली गोली से भी ब्लीडिंग शुरू हो जाती है कई कई महिलाओं को, तो बाद में शुरू होती है ब्लीडिंग जब चारों गोलियां लेने के बाद हो जाती है। कई लोगों को, कई महिलाओं को पहली गोली लेने के एक दो घंटे बाद ही ब्लीडिंग शुरू हो जाती है। तो ऐसा सबके साथ नहीं हो सकता है, तो किसी किसी केसेस में ऐसा होता है। तो ये था इसका यूज़ करने का तरीका। और और ब्लीडिंग कई बार काफ़ी दिनों तक बनी रह सकती है, पंद्रह बीस दिन तक भी बनी रह सकती है। तो उसमें देखो घबराने वाली कोई ज़रूरत नहीं होती है। कई बार क्या होता है कि प्रेगनेंसी होती है ज़्यादा दिनों की हो जाती है, जैसे नौ हफ्तों की हो गई, फिर आपने इसको लिया टैबलेट को, तो कई बार धीरे धीरे सारा साफ़ हो जाता है, लेकिन हो जाता है, ठीक है। तो ये किट बहुत सारे नामों से आती है, आप किसी भी कंपनी की इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन डॉक्टर की सलाह से ही लेनी है। और फार्मासिस्ट अगर हैं अगर आसपास में, या फिर मेडिकल वाले से आप पूछ लीजिए। सिर्फ इस वीडियो का बनाने का उद्देश्य यही है कि सिर्फ आपको इसकी नॉलेज देना सही डोज़ का, ठीक है। तो यही इसकी सही डोज़ होती है। और आप जब ब्लीडिंग रुक जाए तो कुछ दिन तक तो वैसे पॉजिटिव ही बताता रहता है, फिर भी आप बीच बीच में चेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो काफ़ी दिन तक पॉजिटिव बता दे बताता रहता है। तो जब दूसरी एमसी आएगी आपको, जब ये बंद हो जाएगी, ब्लीडिंग शुरू हो जाएगी फिर दोबारा से, जो पीरियड्स होते हैं वो फिर से जब आपके आएंगे तो फिर आप समझ जाइए कि पूरी तरह से क्लियर हो गया है। और कई कई महिलाओं का जल्दी भी बता देता है कि आ, पॉजिटिव नहीं बताता, नेगेटिव बताने लगता है, तो आप देख लीजिएगा। और डॉक्टर की देख रेख में देख रेख में ही लेना चाहिए, ये अपनी मर्ज़ी से इस्तेमाल ना करें, ठीक है। तो दोस्तों साइड इफ़ेक्ट भी मैंने बता दिए है इसके, यही था इसका रिव्यू। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।